Hello everyone, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल apna safar 786 में। आज हम जो TAROT CARD READING कर रहे हैं वो इवनिंग की कर रहे हैं, यानी इवनिंग में आपके पर्सन की DEEP FEELINGS और EMOTIONS आपके लिए क्या हैं, उनकी CURRENT FEELINGS आपके लिए क्या हैं, वो क्या कुछ सोच रहे हैं इवनिंग में आपके लिए। ओके व्यूअर्स, निकालते हैं कुछ कार्ड्स और देखते हैं। सो जब तक मैं कुछ कार्ड्स निकाल रही हूँ आपके लिए, आप उस पर्सन के बारे में सोचते रहें जिसको भी सोचकर आप इस रीडिंग को देख रहे हैं, जिसके लिए भी देख रहे हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये एक general collective और timeless reading है और सभी zodiac signs के लिए रहने वाली है और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, इसलिए मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सब इस रीडिंग को देख सकते हैं। ओके व्यूअर्स, तो किसी के लिए भी देखी जा सकती है ये रीडिंग। आई होप कि आपने चूज़ कर लिया है कि किसके लिए देख रहे हैं आप इस रीडिंग को। ओके, आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि मेरी हर आने वाली VIDEO की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। ओके व्यूअर्स, और देखिए हमने यहाँ कुछ कार्ड्स निकाल लिए हैं आपके लिए। बॉटम में जो कार्ड हमारे पास आया है वो आया है द हाई प्रीस्टेस। यहाँ से हम तीन कार्ड्स लेंगे और बाकी सारे जो हमारे पास कार्ड्स हैं वो हैं ace of swords, five of pentacles, the empress, ten of wands, six of pentacles. Okay viewers, okay, जब तक मैं रीडिंग स्टार्ट कर रही हूँ आप VIDEO को लाइक कर दें और आई होप कि आपको सारे ही कार्ड्स दिख रहे होंगे, क्योंकि कार्ड्स का दिखना ना बहुत अच्छा रहता है। आपको भी पता होना चाहिए ना कि रीडिंग किन कार्ड्स पर हो रही है। ओके व्यूअर्स, तो हमारे पास जो बॉटम से दो कार्ड्स हमने और लिए हैं वो हैं हमारे पास three of wands and nine of swords. करते हैं रीडिंग स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट किए। ओके, तो यहाँ पर ना मुझे एक ऐसे पर्सन की एनर्जी नज़र आ रही है जो काफ़ी ना दुख में, तकलीफ़ में है इस वक्त भी। ये पर्सन गॉड से प्रेयर्स कर रहा है कि काश कि इसका करियर ठीक हो जाए, काश कि ये जो प्रॉब्लम्स इसके जीवन में चली आ रही हैं ये ठीक हो सकें, क्योंकि ये पर्सन आपको बहुत मिस कर रहा है। अपने बैड टाइम में ना इस शिद्दत से आपकी याद आ रही है, इस वक्त भी ये आपको बहुत याद कर रहा है। इसकी जो डीपेस्ट FEELINGS है ना आपके लिए इस वक्त, वो बहुत ही गमज़दा हैं। ये पर्सन काफ़ी दुख और तकलीफ़ से गुजर रहा है इस वक्त। इस पर्सन का बैड लक चल रहा है ऐसा लगता है। ये पर्सन आपकी इसकी रिलेशनशिप की जिम्मेदारी भी लेना चाहता है, बट इन्हीं वजहों से ना ये ले नहीं पा रहा है, या फिर मुझे ना काफ़ी सारे लोगों के लिए ऐसा लगता है यहाँ करियर प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा हैं इस पर्सन के जीवन में। इस पर्सन का करियर ठीक नहीं है, या फिर मुफलिसी ने ना इस पर्सन को इस कदर घेरा हुआ है कि ये चाह कर भी ना इस मुफलिसी से नहीं निकल पा रहा। ये खुद की जिम्मेदारी भी बहुत मुश्किल से पूरी कर पा रहा है, अपनी फैमिली की नीड्स भी बहुत मुश्किल से पूरी कर पा रहा है। तो ये एक और पर्सन को ना ऐड नहीं करना चाहता अपनी फैमिली में, जिस वजह से ये पर्सन ना आपको कमिटमेंट ना देख पाने का जो एक दुख है ना इस पर्सन के जीवन में, वो मुझे साफ दिखाई दे रहा है इन कार्ड से। और ये पर्सन ना आपको बहुत मिस कर रहा है इस वक्त भी। इस पर्सन का दिल है आपसे बात करे, कांटेक्ट करे आपको, बट कोई ना कोई ऐसी वजह है इसके जीवन में, जैसे कि मैंने कहा कुछ लोगों के लिए करियर हो सकता है यहाँ पर, क्योंकि हमारे पास फाइव ऑफ पेंटिकल्स भी है, टेन ऑफ वॉन्ड्स भी है, सिक्स ऑफ पेंटिकल्स भी है और यहाँ पर हमारे पास बॉटम से जो कार्ड्स हैं वो भी इस बात को इंडिकेट कर रहे हैं कि इस पर्सन में काफ़ी नेगेटिविटी आ चुकी है इस रिलेशनशिप को लेकर भी और इसके करियर को लेकर भी। तो जो अपॉर्चुनिटीज़ इसको मिल रही हैं वो इसे नज़र नहीं आ रही। देख रहे हैं ना, फाइव ऑफ पेंटिकल्स में दो पर्सन हैं, वॉल पर लगे पेंटिकल्स को देख भी नहीं पा रहे और मुंह छुपाकर जैसे कि जा रहे हैं। तो इस पर्सन के जीवन में भी कुछ ऐसा ही है कि जो अपॉर्चुनिटीज़ इसको मिल रही हैं ये उन्हें देख नहीं पा रहा और नेगेटिविटी की वजह से हो रहा है। ये सारी ही चीज़ें नेगेटिविटी की वजह से हो रही हैं। आपका साथ अगर इस पर्सन को मिला तो ये पर्सन इस मुफलिसी से निकल भी सकता है, बट कैसे निकलेगा क्योंकि ये देख ही नहीं पा रहा आपकी तरफ। ये पर्सन को तो ऐसा लगता है कि ये जितनी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना आपकी, इस पर्सन के कंधों पर आ जाएगी, तो इसको आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठानी पड़ेगी, लेनी पड़ेगी, ना चाह कर भी ना। अब ये पर्सन आपसे दूरी इसीलिए बना रहा है, हो सकता है ये ब्लॉक करके चला गया हो, आपसे दूरी बना ली हो इसने। और अगर आप लोग कांटेक्ट में हैं भी ना तो भी ये पर्सन कुछ इसी कंडीशन में है इस वक्त की जैसे काम के बोझ के तले दबा जा रहा है। तो ये मेहनत तो बहुत कर रहा है, ये पर्सन चाहता है आपके लिए कुछ करना, अपनी फैमिली के लिए कुछ करना, बट ये कर नहीं पा रहा, जिसकी वजह से काफ़ी नेगेटिव है ये पर्सन। एक नई शुरुआत चाहता है अपने बिजनेस की, अपने रिलेशनशिप्स की। तो हो सकता है इन फ्यूचर अगर इसकी किस्मत ने साथ दिया तो ये बहुत कुछ कर पाएगा, क्योंकि ये पर्सन काफ़ी मेहनती है और एक ऐसा इंसान है जिसकी नज़र में कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं है, कोई अमीर या गरीब नहीं है, कोई स्टेटस का फ़र्क ये पर्सन मानता नहीं है। इस पर्सन को अपनी लाइफ से बहुत सारे ऐसे एक्सपीरियंस मिले हैं जो इसने आपसे शेयर भी किए होंगे और ये पर्सन जानता है कि आप इसके बारे में सब कुछ जानते हैं। तो ये पर्सन ना आप दोनों के मिलन ना होने की वजह से भी काफ़ी सैड है, बहुत परेशान है इस वक्त। इस पर्सन को ऐसा लगता है आप दोनों को दूर रहना पड़ रहा है इस पर्सन की वजह से, तो काफ़ी एंजाइटी और डिप्रेशन में भी है ये पर्सन, ये सोचकर कि आप और ये अलग-अलग हैं। और अगर ये कोई गर्ल है ना जिसके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं, किसी गर्ल के लिए अगर देख रहे हैं रीडिंग, तो ये जो पर्सन है ना ये अपनी मुफलिसी से निकलने के लिए मुझे लगता है कि एक ऐसा पार्टनर चाहिए इस पर्सन को जो इसे मुफलिसी से बाहर निकाल सके, इन्हें खुशियाँ दे सके, तो इनकी लाइफ में खुशियाँ ला सके, जिस वजह से भी इस पर्सन को शायद कहीं ना कहीं ऐसा लगता होगा कि शायद वो हैप्पीनेस, वो खुशी आप अभी इसे नहीं दे पा रहे हैं, इसलिए इसने आपसे दूरी बना ली है, क्योंकि ये एक ऐसे पार्टनर को चाहती हैं अपने जीवन में जो इन्हें इस मुफलिसी से बाहर निकाल सके, इन्हें हैप्पीनेस दे सके, जो ये चाहें वो कर सके, जो इनके सारे ही नखरे उठा सके। तो ये थोड़ी सी ना गुरूर इस पर्सन में है इस चीज़ का कि इसके पास सब कुछ होना चाहिए, इसके जीवन में इसको सब कुछ मिले उस पार्टनर से जो इसकी जीवन में आएगा, शामिल होगा। तो इस वजह से भी इस पर्सन ने ना प्यार होने के बावजूद आपसे दूरी बना ली है, क्योंकि इसको ऐसा लगता है कि इन चीज़ों के बिना ना जो ज़िंदगी है ना वो बिल्कुल भी ऐसी होती है जैसे कि हम ज़िंदगी जी तो रहे हैं फिर भी हम जी नहीं पा रहे हैं। तो ये पर्सन खुल के अपनी ज़िंदगी जीना चाहती हैं। जो भी है ये पर्सन एक नई शुरुआत तो आपके साथ चाहती है, बट ये चाहती हैं कि शायद आपका करियर इन फ्यूचर अगर सही होगा तो ये रिटर्न आपकी लाइफ में वापस आएंगी। तो इस वक्त इस पर्सन के दिल में दिमाग में आप ही हैं, आपका ही वेट है इस पर्सन को। बट हाँ, उन दिनों का भी वेट है जब आपके इनके जीवन में सब कुछ सही होगा, जब आप हर रिस्पॉन्सिबिलिटी इस पर्सन की लेने के लिए रेडी होंगे, खुद को रेडी कर चुके होंगे, और तब ये पर्सन खुशी-खुशी आपकी मिन्नतें करके आपकी ज़िंदगी में शामिल होने की कोशिश कर सकते हैं। तो ये जो पर्सन है ना, ये इसी तरह के पर्सन हैं, इनको अपने जीवन से सब कुछ चाहिए, इन्हें अपने जीवन में सब कुछ ऐसा चाहिए जो परफेक्ट हो, जिस वजह से ये पर्सन सोचते हैं, प्यार भी करते हैं आपसे, बट आपसे मिलन नहीं कर पा रहे, यानी आप दोनों एक नहीं हो पा रहे। दूरियों की जो मेन वजह है वो यही है। इस वक्त इस पर्सन की जो डीपेस्ट फीलिंग है आपको लेकर वो यही है कि आप इस पर्सन के दिल में तो बसते हैं, बट हाँ ज़िंदगी का हिस्सा भी नहीं बना सकता ये पर्सन। जो भी है आपको कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम्स हैं ही इस पर्सन के जीवन में, करियर को लेकर हो, फैमिली को लेकर हो, या फिर फैमिली की नीड्स पूरी करते करते ये पर्सन बेहाल हुए जा रहा है। तो कुछ ना कुछ तो ऐसा है इस पर्सन की लाइफ में जो आपसे इस पर्सन को दूर रखे हुए है। बट हाँ, प्यार तो है, यहाँ पर नज़र भी आ रहा है। एक ऐसा पर्सन मुझे यहाँ नज़र आ रहा है जो दुख में है, तकलीफ़ में है, फिर भी आपको याद किए जा रहा है, मिस किए जा रहा है, अच्छे दिनों का इंतज़ार कर रहा है कि कब उसकी ज़िंदगी में अच्छे दिन आएंगे, कब नई शुरुआत कर पाएगा अपने जीवन की वो, कब उसको बहुत सारी खुशियाँ मिलेंगी, कब वो वो सब कुछ कर पाएगा जो अपने जीवन में करना चाहता था। तो यहाँ पर एस ऑफ सोर्ड्स भी है हमारे पास एंड द एम्प्रेस भी है हमारे पास। तो ऐसा ही कुछ इस पर्सन के दिल में दिमाग में इस वक्त भी चल रहा है। जो डीपेस्ट फीलिंग है ना इस पर्सन की आपके लिए, वो कुछ इसी तरह की है कि ये पर्सन चाहता है कि आप जल्द से जल्द एक कामयाब इंसान बन जाएं ताकि ये पर्सन आपकी ज़िंदगी में रिटर्न वापस आ सके। ओके व्यूअर्स, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई होगी, कुछ तो क्लैरिटी मिली होगी, कुछ तो रेजोनेट की होगी, और ज़रूरी नहीं कि सभी के साथ में रेजोनेट करे, क्योंकि एक जनरल रीडिंग है, सभी के साथ तो रेजोनेट नहीं कर सकती। ओके व्यूअर्स, तो अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें। ओके व्यूअर्स, और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें, गॉड को ग्रेटिट्यूड ज़रूर शो करें। ओके, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Bye bye.